नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रुचि, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel TASTE Ka Pitara में। आज हम बनाएंगे chawal k aate ki puriyan। Chawal k aate ki puriyan बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी सर्व कर सकते हैं एक अच्छी सी सब्जी के साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Chawal k aate ki puri बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी चावल का आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे हम गर्म पानी से गूंथ लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हरी मिर्च, थोड़ी सी हरी धनिया, थोड़े से लहसुन और अदरक और थोड़े से कटी हुई प्याज भी डालकर एक मसालेदार पूड़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। लेकिन आज मैं सादी ही बना रही हूँ। मसालेदार पूड़ी भी चावल की बहुत ही अच्छी बनती है। जब भी आप चावल का आटा गूँथ रहे हो तो आप हमेशा गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि चावल का आटा बेलते वक्त बहुत ज़्यादा फटता है, इसलिए गर्म पानी से गूँथने पर ये थोड़ा कम फटेगा। डो को हमें मीडियम सॉफ्ट बनाना है, ना बहुत ज़्यादा कड़क बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा मुलायम बनाना है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़े से गेहूं का आटा भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने दो कटोरी चावल का आटा लिया है तो उसमें आधी कटोरी गेहूं का आटा डाल दें। गेहूं का आटा डालने से जब आप पूरियां बेलेंगे तो बेलने में आसानी होगी और पूरियां हमारी कम फटेंगी, क्योंकि चावल का आटा किनारे से फटने लगता है। लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ चावल के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। डो को हमने लगा लिया है। इसे हम पाँच मिनट के लिए एक गीले कपड़े से ढककर छोड़ देंगे सेट होने के लिए। चावल के आटे को कभी भी खुला ना छोड़ें, इसे हमेशा एक डम्प क्लोथ से ज़रूर ढक कर रखें, नहीं तो ये फटने लगता है। पाँच मिनट हो चुका है। अब हम अपनी पूरियाँ बेल कर तैयार करेंगे। पूरियों को बेलने से पहले हम डो को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर देंगे। इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ बनाकर रख देंगे। मैं इतनी बड़ी गोली तोड़ रही हूँ क्योंकि मैं पूरी को पहले बड़ा सा बेल कर उसके बाद कट करके पूरी बनाऊंगी। अगर आप छोटी-छोटी पूरियाँ अलग से इंडिविजुअली बेलना चाहते हैं तो उसे आप छोटे-छोटे गोले तोड़ें। गोलियों के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क कर इसे हम साइड कर देंगे, जिससे कि ये आपस में चिपके नहीं। उसके बाद एक गोला उठाकर इसकी हम पूड़ी बेलना शुरू करेंगे। पूरियों को बेलने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गेहूं का सूखा आटा लिया है। इसे हम चकले पर फैला देंगे और इसके बाद हल्के हाथ से बेलन को घुमाते हुए पूरियों को बेल लेंगे। चावल की पूरियाँ बेलते वक्त एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि हाथ को बहुत ही हल्के से चलाएं, बेलन पे ज़्यादा प्रेशर ना दें, नहीं तो चावल की पूरियाँ फट जाती हैं। जैसा कि आपको देखकर पता चल रहा होगा कि हमारी पूरियाँ किनारे से थोड़ी-थोड़ी फट सी गई हैं, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि हमें पूरियों को काटना है, इसलिए हम इसे ऐसे ही बेल देंगे।
पूरी को हमने बेल कर तैयार कर लिया। अब हम पूरी को कट करेंगे। पूरी को कट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कुछ इस तरह का स्टील का ग्लास लिया है, जिसका सामने का पार्ट नुकीला है, मुड़ा हुआ नहीं है। अगर आपके पास कुकी कटर हो जो राउंड शेप में हो तो आप उससे भी काट सकते हैं, या फिर आपके पास कोई ग्लास हो या फिर कुछ कटोरी हो इस तरह की तो उससे भी काट कर तैयार कर सकते हैं। मैं इसी से सब काट कर तैयार कर लूँगी। इस तरह से कट करके पूरियाँ बनाने से एक तो इसका शेप बहुत ही अच्छे से गोल हो जाता है, दूसरे इसके किनारे भी चिकने हो जाते हैं। मैंने इसी तरह से पूरियों को बनाकर तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम सारी पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। पूरियों को बेलने के बाद हम पूरियों को तलना शुरू करेंगे। तलने के लिए मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालकर गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। तेल को हमें मीडियम गर्म करना है, ना बहुत ज़्यादा गर्म करना है ना ही बहुत कम। तेल हमारा मीडियम गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक पूड़ी डालकर तलना शुरू करेंगे। पूरियों को तलते वक्त उसे पलटे की सहायता से हल्का हल्का प्रेस करते रहें, जिससे कि पूरियाँ बहुत ही अच्छे से आसानी से फूल जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से। जब पूरियाँ हमारी फूल जाए तो उन्हें पलट दें। पलटने के बाद थोड़ी देर के लिए उन्हें पकाएं, उसके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। पूरियों को बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है क्योंकि ये चावल की पूरियाँ हैं। बहुत ज़्यादा लाल करने पर ये चुई हो जाएंगी। पूरियाँ हमारी दोनों तरफ से पक कर तैयार हो चुकी हैं। अब हम पूरियों को निकाल लेंगे और इसी तरह से सारी पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। चावल की पूरियाँ बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, बहुत ही मुलायम बनकर तैयार होती हैं। हमारी गर्मा गर्म और मुलायम पूरियाँ बनकर तैयार है। इसे आप ब्रेकफास्ट, डिनर या फिर लंच में किसी भी समय मसालेदार सब्जी के साथ सर्व करें। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर किसी रेसिपी की रिक्वेस्ट हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूंगी कि उस वीडियो को ज़रूर बनाऊं। चलिए देखते हैं हमारी पूरियाँ कितनी मुलायम बनी हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं एकदम मुलायम है हमारी chawal k aate ki puriyan। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए, जिससे कि जब भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अगर आप चाहें तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है TASTE Ka Pitara. वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।